नमश्वार दोसों आप शुबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों केशे हैं आप शुबी उम्मिद करते हैं कि भगवान श्रीराम के शुर्बाश्य आप सभी बहुत अच्य होंगी जिया दोसों दोसों हम आप शुबी के लिए एक बहुत अच्छी खबर लिख राए हैं जिया दोसों आप शुबी को बता दे कि अब आपकी रक्षा कर रहा है मर्यादा पुर्शुतम भगवान श्रीराम जिया दोसों और रावन जिसे लोग अब इनसे हो जाएं शावधान क्योंकि दोसों आप शुबी को बता दे कि आने वाले दोसे चार दिनोंके अंदर आप शुबी की जुनकाल में बहुत ही बड़ी घटctoral होने वाले है जिया दोसों जिने अगर आप शुनेंगे तो दोसों आपके भी खोश उड़ जाएंगे आप शबी को बता दें कि दोसों याश्र में आने वाले दो से चार दिनों के अंदर आप शबी की जुनकाल में जो भी आपके दुश्मन हैं जो भी आपको पिछलिश में बहुत यदा परिशान किये हैं जिनों ने दोस्तों आपको जिने की महलत तक नहीं दी जिन से आप अपने जीवन की भी तक मां रहे थे जिनके कारण दोस्तों आपने बहुत शारी जिनकाल में किलत भरी जिंदगी सी हैं अपने खुशियों को त्याग दिया अपने जिन के लिए अपनी जिनकाल में आपने जिन पर सबसे ज़्यादा विश्वास किया है दोस्व उन लोगों ने आपको बहुत ज़्यादा दोके दिये हैं लेकिन दोस्व और यह घटनाएं अब नहीं होंगी आप शुभी को बताया दें कि जो लोग आपको परिशान करते आ जो लोग आपके जुनकाल में आपको खुश नहीं देखना चाहते थे दोस्व अब उन लोगों को शजा मिलने वाली है जिए दोस्व और यह शजा श्वेंग भगवान श्राम उन शभी लोगों को देने वाले हैं और दोस्व इनकी सबसे बड़ी सजा होगी कि आपकी तरकी आपकी काम्याबी और आपको मिलने वाली खुश खपरी जिए दोस्व जब भगवान श्राम आपको आने वाले दोसे चार दिनों के अंदर बड़ी-बड़ी खुश खपरियां देंगे बड़ी-बड़ी शुपलदाई देंगे और बड़ी-बड़ी काम्याबी जब आपक शांत नहीं बिटना है जिए दोस्वे चार दिनों को अंदर श्रीराम कर्चमतकार आप सबी के जिवनकाल पर चलने वाले हैं बहुत शारी कुशकबरियां मिलेंगी बहुत शारी बड़ी बतला होंगे और दोस्वे में आपको बहुत यह दाश्रत्र को शावधान भी रहना ह होगा क्यों दुश्मन है तो वह कोई ना कोई शड़ेंतर जरू करेंगे वह आपकी कम्याभी देख नहीं शकते यह में दोस्वे चार दिनों के अंदर आपको कौनशी विशेश सालधनियां रखनी होंगी कौन-कौनशी बड़ी खुशकवरी मिलने वाली है आपके घर के म काल में इतना बड़ा परिवर्तन होगा कि दोसों इन जलने वालों से भी आपको चुटकरा मिलेगा शाति श्री राम बहुत यह दंशी पर्शन होंगे तो दोस्तों आप इन उपाय को जरूर कीजिएगा जिवन के शब्से बड़ी मुलमंत्र है आप इन्हें ध्यान सुने इस वीडियो में गहरी तरिकेश करहों की गोशर प्रदारिद है इन्हें अन्तर तक देखिएगा उश्य पहले दोस्तों जो भी बगवान प्रभु श्री राम के सच्चे भक्त वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरूर करें और कमेंट बक्षमी सच्ची मंद से जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, तीन बात जरूर लिख दें, भगवान श्री राम का यह नाम कोई मंद्र से कम नहीं है, जो नकाल में आपको शबी संकोटों से मुक्ति दिलाएगा, खुशिया आप शबी को मिलेंगी, तो आई दोस् वर्तमान ही एशे हैं, जो किशी व्यक्ति का पिछला इतियास नहीं देखते, उसके वर्तमान आचरन नहीं देखते, वह देखते हैं केवल उसके विश्वास को और इस विश्वास को देख कर ही वे उस व्यक्ति के अथवा उसकी अभाव की अनुभूती का अभाव कर देत मन उसको दुख होता है अभाव की नुभूती शीख अभाव की नुभूती मिट जाने पर उसका दुख मिट जाता है जै लोसों तो दोसों बगवान श्रीकिशन का याग ग्यान अगर आपको अच्छा लगा हो शमल में आई हूं तो दोसों वीडियो को एक लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंड बॉक्ष मिख दे जय श्री किष्णा राधी राधी तो आई दोस्तों भी श्री के शाद बात करते हैं कि आने वाले दो से चार दिनों के अंतर बगवान श्री राम आप श्रीवी की जुनकाल में आपको कौन-कौन श्री बड़ी खुश्खबरी देने हमेंग만ने वाले हैं शाधि कौन के विश्री बातों का इन 2-4 दिर्व में आपको त्यहान रकना होगा ताक़ दोस्तों कोई भी श्रीवी खत्म हो जाए और भगवान श्रीराम पशन हो जाए और दुश्मनों शिवी आपको मुक्ती मिले तो दोस्तों यसे में आपको कौनची उपाई को करना चाहिए इनके बारें बात करेंगे तो आई दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार से दोस्तों यसमें अधिकता श्माजिक गतिद्यों में वहितित होगा आपकी करेशमता और अधिक ससक्त होगी दोस्तों शंतान के केरिये श्मन्दी समस्याओं को सुजाने में महतपुर व्यक्ति की यसमapeर शायता भी मिलने वाली है वह दोस्तों इसको प्राइठ धर्म करम से जुड़े मामलों में भी आपको विश्य स्योगदान देना पड़ेगा और इसको ब्राद दोस्तों आपको बदा दें कि यश्में आपके शौधनी क्या होगी तो दोस्तों अगर पैत्रिक शमंदी कोई बाद बाद चल रहा हो तो दोस्तों यश्में उसके बढ़ने का भी अ सावधन रहने की भी आवश्कता होंगी और इसको प्राद दोस्ते यश्में आपको बता दें कि दोस्तों बड़े लक्ष्यों को छोटे जोटे भागों में तोड़कर उन पर काम करने की आवश्कता होंगी जिसे दोस्तों इनके द्वारा आप पर तनाव भी कम होगा और चोटे-चोटे लक्ष भी प्राप्त करने में आप उत्साह और आत्मिश्वास महसूर करेंगे दोस्तों बच्चों के साथ बिताएगा शमय आपके लिए आनद दायक रहेगा इनसे आपको आनद की प्राप्ति होगी और दोस्तों इसको परांत यह शमय आपके लिए शमय करवने की युजना भी बन शकती है और दोस्तों इसको प्रांत यह शमय जल्दी उपलग्दी आशिल करने के चकर में गैर कानूनी कारी में हाथ ना डाले बैतर होगा कि शमय के अनुश्वार अपने कारियों को अंजाम देते रहें यह आपके लिए शमय अत्युक्तम होग सकते हैं इसलिए दोस्तों आपको क्या करना है अपने कहमें रखना है और वीचारों को बताने क्या वश्कता होने बाले हैं दोस्तों आपको बता दें कि आपके अंदर बढ़ते गुश्य की कारण आप अपने करीबी की को दिल दुखा शकती ऑर गलत फहिमिया भी आप हा सकते हैं तो दोस्तों होश्चा के इन सभी से सावधान है यह आपके लिए योसमें होगी आपको बता दे की दोस्तों काम काच को लेकर की गई यात्रा आर्थी गूरुप से बहुत दायक शाबिद होंगी कारियों को भी पूरी उर्जा के शाथ पूरा करने में आपकी ज़च बना रहेगा दोस्तों आपको बता दें कि पारिवरिक वातारण भी अनुशासित और सकात्मग यश्मे बना रहेगा किसी पारिवरिक बिवा शम्मंदी अच्छा प्रस्ताव आपके लिए आशकते हैं और इसको प्रांथ विद्यार्थी जो है तथा युवा लोग व्यर्थ के हास परियास तथा मरुजय शमंदी कारियों में समय को नश्ट ना करें यह समय फिजूल खर्ची पर भी आपको नेंतर रखने की लुए आपको दोस्तों हिंस आपको जाए उलसक में यह होगी आपको बता दे कि दोश्तों आपको बना हुए यजना को पुरा होते डिय आपको जो e smat प्राप्त होने वाले और दोस्तों यह में अगर लिल्लक्ष की त्यारी करने की आपको शुरुआत करने होगी पेसे से जमने निरले आपके उचित साबित होंगे वह दोस्तों आपको बता दें कि यह मैलाओं के नाम पर किया गया निवेश आपको अधिक फायदा देश रखत अपनी जो है शमताओं पर आपको विश्वास रखना चाहिए परिवार के शाथ घर की जनरत समंदी वस्तों की खरेदारी में भी शमय वहतित होगा और दोस्तों किसी नहीं दिकी रिष्टिदार के शाथ सल रहे बाद गवाद के सुल्जने में से शमंदों में दोबारा अगर आपके केरेड के लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि काम काज में बहुत अधिक वहस्ता बने रहेगी कुछ महत्मुन फिचले भी आपके शपल होंगे और मार्केटिक शमंदी कारियों में अधिक कार जो है अधिक समय आपका ववैर्थ ना करें यह आपके लिए और में बहुठर होंगे और था यह में आदिनंष्ट करमचारि मांन सम्मान में आपको ध्यानि देना चाहिए यह आपके बहुष के लिए बैधर होंगे कि की दोस्तों यह वहे पार में विस्ताश्मध गवस्ताब्स आप गंबता से होंगे दोस्तों आपको बता दें कि यह में पती पत्रें के बीद चल रही करत फ्यमियां दूर होंगी और यह में किसी मित्र के मुलकात के लिए जो समय होगा ऐसे आपका दिन जो है घुश्टुमा और तरह ताजाँ बढने वाले और दोस्तों इसके प्रांदी श्रूमिया आपके हैल्थ के लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि वर्तमान मोश्म के वज़र शेक्ट हल्के फुल के उतार चलाव कि इस्ती और रहेगी अपने खान पॉन और फिर दवायों का विश्य ध्यान रखें यह आपके श्वास के लिए यह में बहतर होंगे दोस्तों हलकी फुलकी मौश में बारियों जिसे खान से जो काम गला खराब आदी परिशान करेंगे इसलिए लप्रवाई ना बढ़ते ही तो आपके लिए बहतर होंगे दोस्तों बात करते हैं कि यह श्वास में आपको कौन से उपाई को करना चाहिए ताकि भगवान श्री राम भी प्रशन हो जाए और शारी दुस्मनों से भी आपको चुटकरा मिल जाए दोस्तों हम आप श्रीवी को बिताते कि जुनकाल में उपाई बहुत शारी होते हैं लेकिन दोस्तों जिनसे भगवान प्रशन हो जाए वह उपाई बहुत यदा श्रल होते हैं जिया दोस्तों आप देखे होंगे कि बहुत शारी लोग भगवान को बहुत बड़ी बड़ी रकम में वस्तुएं चढ़ाते हैं तो दोसों इसे में दोसे चार दिनों के अंदर आप शुवी को अपने जुनकाल में कोई भी गाय हो जो खड़ी हो जो बैटी हो दोसों उसे रोज आप खिलाएं लेकिन दोसों इन्हें आपको भगवान शुराम शुमज कर रोटी खिलाना है इतनी प्रशनता से कि समझो भगवान शुराम आपके पास खड़े हैं और जब भी गाय को रोटी खिलाएं भगवान शुराम को जरूर रियात करें दोस्तों भगवान शुराम आप शीप परशन होंगे जिवनकाल के आपके कश्ट हर लेंगे और दोस्तों आपके जुन